फ्रेंड्स, इसमें हम चौबीसवीं क्लास में, भाग चौबीस में। फ्रेंड्स वीडियो को like, good morning friends, good afternoon friends, sorry good afternoon friends. आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी में Lucent. इसमें हम पढ़ेंगे सिकंदर के बारे में। लास्ट पॉइंट अपन ने पढ़ा था हकमनी शासक जिसने सिकंदर को हराया था। जो सिकंदर कौन था, इसके पिता कौन थे, इसके बारे में पढ़ेंगे। ये कौन सा आएगा, चौबीसवीं क्लास है ये। कौन सा भाग ट्वेंटी फोर है, भाग ट्वेंटी फोर है, जिसके बाद जिस किसके बारे में पढ़ेंगे इसमें हम सिकंदर के बारे में पढ़ेंगे। सिकंदर कौन था, कहाँ का शासक था ये, इसके पिता कौन थे, एसेट्रा एसेट्रा। ठीक है, इसका जन्म, इसका सिकंदर का जन्म कब हुआ था? सिकंदर का जन्म हुआ था तीस सौ छप्पन ईसा पूर्व में। ईसा पूर्व में कहाँ हुआ था? बेबीलोन में। बेबीलोन में, बेबीलोन में इसका क्या हुआ था? जन्म हुआ था। इनके पिता गुरु, इनके पिता का क्या नाम था? फिलीपींस द्वितीय इनके पिता का नाम था। फिलिप सेकंड इनके क्या था? पिता का नाम था। किसके? सिकंदर के पिता का नाम क्या था? Philip second. और इनके गुरु का क्या नाम था? अरस्तु। अरस्तु जो इनके क्या थे? गुरु के साथ साथ जो गुरु यूनानी और गुरु और यूनानी कौन थे? दार्शक, दार्शनिक कौन थे? यूनानी दार्शनिक गुरु थे और एक यूनानी दार्शनिक थे, दार्शनिक थे। ठीक है, इनका एक प्रिय घोड़ा भी था। क्या था? सिकंदर का एक प्रिय घोड़ा, प्रिय घोड़ा इनका एक क्या था? प्रिय घोड़ा था। किसका? सिकंदर का एक प्रिय घोड़ा था जिसका नाम था, जिसका नाम था बुकेफेलस। बुकेफेलस क्या था? इनका एक प्रिय घोड़ा था जिसके नाम पर इन्होंने एक आगे एक, एक शहर भी बसवाया था। किसके? बुकेफेलस के नाम से इन्होंने शहर भी बसवाया था। इनका प्रथम, इनका फर्स्ट सेनापति किसका? सिकंदर का एक पहला से एक सेना, प्रथम सेनापति कौन था? सेल्यूकस निकेटर। इसके इन्होंने बहुत नाक में दम रखा है। ठीक है, सेल्यूकस निकोटर, निकेटर, जिनको बाद में भारत के शासकों ने अच्छी तरह से सबक भी सिखाया। किसको? सेल्यूकस निकेटर को भारत में सबक।
ठीक है, अब इनके बारे में पूरा परिचय हुआ। इनका जन्म कब हुआ था? तेरह सौ छप्पन ईस्वी में बेबीलोन में। इनके पिता का नाम क्या था? फिलीपींस द्वितीय। अरस्तु इनके कौन थे? गुरु थे। प्रिय घोड़ा कौन था? वे, वे, के फिल्म्स। और फर्स्ट सेनापति कौन था? सेलुकस निकेटर। अब इनके बारे में पढ़ते कि इन्होंने कितना आतंक रखा, किसमें, भारत में कितना आतंक मचाया, इस चीज़ के बारे में लोग पढ़ते हैं। ठीक है, इन्होंने क्या किया था? सेलुकस निकेटर, सेलुकस निकेटर और किसके, सिकंदर लोदी, सिकंदर द्वारा क्या हुआ, सिकंदर शब्द का यूज देखना अभी इसमें कितनी बार होता है, किसका, सिकंदर द्वारा, इनके द्वारा इंडिया में भी बहुत सा क्या हुआ इनके द्वारा विजय अभियान, भारत विजय अभियान के तहत, किसके, भारत, इसमें अपन पॉइंट में लिखेंगे कौन से अभियान के तहत, भारत विजय अभियान के तहत, भारत विजय अभियान चलाया इन्होंने। सिकंदर कौन सा, भारत विजय अभियान चलाया, जिसके तहत इन्होंने क्या किया, भारत अभियान विजय अभियान के तहत इन्होंने सिकंदर ने तेरह तीन सौ छब्बीस ईस्वी में, कौन सा, तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में वखल, कौन सा, वखल बैक्टीरिया को जीता। इसको क्या बोलते हैं, तो बैक्टीरिया, इसको बैक्टीरिया को जीता इन्होंने भारत विजय अभियान के तहत। सबसे पहली बार फर्स्ट टाइम फर्स्ट विजय, फर्स्ट विजय वक्तल, वखल, जिसको बैक्टीरिया, जिसे इसका उपनाम क्या था, बैक्टीरिया को जीता। और जीतने के बाद यह काबुल होते हुए भारत में आए। कौन से, जीतने के बाद यह काबुल होते हुए, होते हुए कहाँ हुआ, हिंद, कहाँ है हिंद कुश पर्वत, हिंद कुश पर्वत पर आए जी, मतलब हिंदुस्तान की हिंदकुश पर्वत को पार किया इन्होंने। काबुल होते हुए इन्होंने क्या किया, इन्होंने हिंदकुश पर्वत को क्या किया, पार किया। किसने किया, इनके द्वारा भारत सिकंदर ने क्या किया, सिकंदर उसकी सेना ने तेरह सौ छप्पन ईस्वी में फर्स्ट विजय वक्कल या बैक्टीरिया को जीतते हुए काबुल में हिंदकुश पर्वत को इन्होंने क्या किया, तेरह सौ छब्बीस ईस्वी के बाद इन्होंने पार किया। और प्रसिद्ध इनके द्वारा सबसे लड़ा हुआ प्रसिद्ध युद्ध कौन सा था, इस अभियान के तहत इन्होंने, इनके द्वारा प्रसिद्ध तो कौन सा था? विजय अभियान के प्रसिद्ध युद्ध के रूप में, प्रसिद्ध युद्ध के रूप में किसको लड़ा गया? झेलम के तट पर इन्होंने, किसके? झेलम के तट पर, झेलम के तट पर क्या किया इन्होंने? झेलम के तट पर किसके द्वारा? पौरव वर्सेस सिकंदर। क्या किया इन्होंने? युद्ध लड़ा, पोरस वर्सेस सिकंदर का युद्ध लड़ा, ठीक है। जहाँ के राजा पोखर रा पोखर राज पुरु थे। कौन थे? पोखर राज पुरु थे। और ठीक है, पोखर राज पुरु पुरु थे, जिसकी झेलम के तट पर लड़ा गया पोखर राज पुरु। और पोखर राज पुरु और सिकंदर के बीच युद्ध लड़ा गया। इस युद्ध को क्या बोला? हाई स्पीड। किसको? इस युद्ध को क्या बोला? हाई हाई डे स्पिनी, हाई डे स्पिन के युद्ध, युद्ध या इसको बिस्तीपा, बिस, बिप्तास्पा का युद्ध कहा, ठीक है। ये इतिहास में सबसे ज़्यादा इस, इस युद्ध की चर्चा होती है। इसमें हाई डे स्पीड नहीं, हाई डे स्पिन के युद्ध या बित, बितस्पिता का युद्ध कहा जाता है, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा वो है, एक तरीके से विख्यात है। सिकंदर ने दो नगरों की क्या की, इसने स्थापना की, नगरों की स्थापना, इसने क्या की? नगरों की स्थापना। पहला नगर कौन सा था? पहला नगर था नेकिया, और दूसरा नगर, दूसरा नगर था विजयनगर। नहीं, दूसरा नगर ये नहीं था, दूसरा नगर इसने अपने घोड़े के नाम पर रखा था, बुकेफिसलस। इतना प्रिय घोड़ा था कि इसने अपना इसके ऊपर नाम रखा था। जी निकोरिया को, निकोरिया को क्या बोलते हैं? विजयनगर भी बोलते हैं इसको, विजयनगर। इसको जीता था, जिसके बाद इसने अपना नाम चेंज कर दिया था इसका। ये क्या था? विजयनगर था। इसको पहला नगर, इसका मतलब विजय प्राप्त के करने के बाद इसने इसका नाम चेंज कर दिया था। इसने अपने नेकी इसका नाम रख दिया था और अपने घोड़े के नाम पर इसने एक नगर को बसाया था।
लौटा। इसके बाद क्या किया इन्होंने, जब इन्होंने इतनी सब विजय प्राप्त की तो सिकंदर, फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूल, सिकंदर इसके बाद स्थल मार्ग द्वारा, स्थल मार्ग द्वारा कब, 1325 ईसा पूर्व में आया, कब तक, आ, हाँ सॉरी इसमें गलत हो गया, 1326 नहीं है, 1356 ईसा पूर्व है। किसका, भारत विजय अभियान किसने 1356 ईस्वी में इनके द्वारा चलाया गया था। कब चलाया, सॉरी रुकना, नहीं नहीं ये सही है, सही है, सही है, सही है, सही है। इसने एक साल तक ये अभियान चलाया और 1326 ईसा पूर्व में, 1325 ईसा पूर्व में ये भारत के स्थल मार्ग द्वारा कहाँ चला गया, अपने बेबीलोन, मतलब अपनी जहाँ पे से आया था वहीं पे चला गया, बेबीलोन चला गया। इसके बाद यह सिकंदर की, सिकंदर की मृत्यु हो गई बेबीलोन में। कब हो गई? बेबीलोन में 1323 ईसा पूर्व में। और जब सिकंदर यहाँ स्थल मार्ग से जब गया तो इसने सब, मतलब सब कुछ अपने सेनापति, ठीक है, से, अपने सेनापति, इसके दो सेनापति थे, कौन, कौन से थे? सेलुकस निकेटर और जल सेनापति नियाकास, नियाकांस, ठीक है, नियाकांस, उन सबको क्या कर दिया था, जो भी इसने विजय प्राप्त की थी जिन जिन उस पर उन्होंने अपने सेनापति को एक तरीके से सुरक्षित रखने के लिए दे दिया था कि आप, हमने आपको जो जीता है तो आप इसको सुरक्षित रखेंगे, मतलब किसी को, अब देखो कोई भी अपनी इतनी मेहनत से विजय प्राप्त करता है तो ऐसा तो है नहीं किसी को भी गिफ्ट कर दे। एक तरीके से मतलब सिकंदर का चैप्टर हो गया ख़त्म। इसमें दो तीन पॉइंट और हैं जो कि आप लोगों को मौका। तक्षशिला के राजा, जो तक्षशिला के राजा थे आमी भी, अमी भी, आमी भी, उन्होंने क्या किया था, सिकंदर के सामने अपने घुटने टेक दिए थे। सिकंदर भारत में 19 माह और भारत के प्रदेशों में सेनापति फिलिप्स को सौंपकर वापस लौट गया था। किसको? भारत में किसको? फिलिप्स को सौंपकर ये चला गया था। सिकंदर मार्ग, सिकंदर ने सिकंदर के अभियान के तहत ये कितने उन्नीस महीने रहा, जिसके तहत इसने चार स्थल मार्ग और चार जलीय मार्गों का खोज की। किसने? सिकंदर ने चार स्थल मार्गों की और चार जलीय मार्गों की क्या की सिकंदर ने खोज की। इसके सिकंदर के द्वारा खोजे गए इन, इन सिकंदर के द्वारा खोजे गए इन मार्गों के द्वारा भारत और उन मतलब बाहर आसपास के देशों द्वारा क्या किया, इस व्यापार की, व्यापार को नया रास्ता मिला। इन चार जलीय मार्ग और चार मतलब आठ राजमार्गों द्वारा भारत में व्यापार के बारे में, हर चीज़ के बारे में बताया गया कि जब देखो व्यापार होगा तभी भारत में एक तरीके से जिसके द्वारा दू, दूसरे लोगों को पता चला कि भारत सोने की चिड़िया है, ठीक है। इसके बाद ही लोगों के आक्रमण करना स्टार्ट हो गए। यूनानी मुद्रा की तरह भारत में भी उल्कू शैली के सिक्के प्रचलित थे। किसके? उल्कू शैली के भारत में सिक्के प्रचलित प्रचलित थे। किसके? उल्कू शैली के। किसके? उल्कू शैली, उल्कू शैली के सिक्के चलते थे, ठीक है। किसके? उल्कू शैली के सिक्के चलते थे। कालानास, कालानास क्या हुआ? भारत के कालानास नामक दार्शनिक को कौन? सिकंदर क्या ले गया था? अपने राज्य ले गया था। किसको? कालानास को क्या ले गया था? सिकंदर अपने राज्य ले गया था। इसके बाद हम पढ़ेंगे मौर्य वंश के बारे में, ठीक है। इसके बाद पढ़ेंगे हम मौर्य वंश के बारे में भाग 25 में। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। जो भी इसमें वीडियो में दिक्कत हो तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं।